नमस्कार दोस्तों, सी के पी सी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। चलिए दोस्तों, मैं बात करता हूँ आज यहाँ पर जो DRDO की वैकेंसी आई है उसमें बहुत सारा एमसीक्यू के किस प्रकार से तैयार किया जाएगा, आपका टेक्निकल और नॉन टेक्निकल किस प्रकार से दिया जाएगा, उसके साथ साथ आपका बहुत सारी वैकेंसी आई है, जैसे गेल है आपका, सेल है आपका, DRDO सिस्टम है आपका। तो इन सारे वैकेंसियों के एक ही बार में कवर करेंगे। U P R B N L T G T वाला जो भी है आपका, ये सारे वीडियो एक ही साथ में आपको कवर कराते चल रहे हैं दोस्तों। जो चलिए दोस्तों सीधे एमसीक्यू पे हम बात कर लेते हैं और आपको लाइव क्लास भी और इसके साथ साथ आपका सारे भी क्वेश्चन न्यूमेरिकल सवाल से आपका जीएस सारे के सारे कंप्लीट किए कराए जाएंगे। चलिए तो पहला यह देख सकते हैं कि आपका किसी समय में ये आपका कहाँ का सहायक लोको पायलट और टेक्नीशियन का क्वेश्चन है एमसीक्यू। ये जो चैप्टर से उठाया गया वो आपका हीट ट्रीटमेंट है। हीट ट्रीटमेंट से बहुत सारे ऐसे आठ दस से सवाल आपका यूपीआरबीएनएल और बहुत सारे आपका DRDO में भी आ सकता है, ठीक है। चलिए तो पहले नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं और बात करते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे निकाला जाएगा, ठीक है। पहला नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर टर्निंग करने के लिए मेटल पार्ट को डुबोया जाता है। जब टर टीनिंग सॉरी टीनिंग करेंगे तो टीनिंग करने के लिए मेटल पार्ट को डुबोया जाता है, तो टीन के घोल में डुबोया जाता है। एक टीन का घोल बनाएंगे और जब टीनिंग करेंगे तो उसमें उसको क्या किया जाता है, टीन मेटल को क्या किया जाता है, घोल उसमें डुबो दिया जाएगा, जिसे डुबोने के कारण से ये प्रक्रिया बनेगी टीनिंग प्रक्रिया, उसको बोलेंगे, टीन के घोल में इसको करेंगे, ठीक है। अगला बात करेंगे हम यहाँ पर बालू या रेत में आयरन या स्टील पार्ट को गर्म करके गर्म करके की जाती है, आयरन व स्टील की कलरिंग की जाती है। क्या किया जाता है, उसके कलर में डिफरेंट चेंज किया जाता है, ठीक है। चलिए मेटल स्प्रेइंग में धात की तार पिघलने के लिए प्रयोग किया जाता है। उसके मेटल स्प्रेइंग जब करते हैं तो उसके धात के तार को पिघलाते हैं, ऑक्सी एसिटिलीन गैस के द्वारा हम पिघलाते हैं, ठीक है। अगला बात करेंगे गैल्वेनाइजिंग, मतलब ये एक जड़यन की प्रक्रिया होती है, जेरोनाइजिंग जिंक की, की कोडिंग जो होती है उसे गैल्वेनाइजिंग प्रक्रिया बोलते हैं। और अस्थाई होता है, कौन सा अस्थाई नहीं होता है, और अस्थाई होता है। अस्थाई की बात करेंगे तो सी आर क्रोमियम का जो प्ले, जैसे कैथोड और एनोड आपका एक आता है चैप्टर है इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग में कैथोड तथा आपका एनोड होता है, तो वहाँ पर आपका एक दूसरे के ऊपर फ्यूजिबल करके गला के परत को चढ़ाया जाता है, तो वहाँ पर गैल्वेनाइजिंग से अधिक अस्थाई मतलब आपका परमानेंट वहाँ पर गैल्वेनाइजिंग है तो ये अर्धस्थाई है, लेकिन वो सब परमानेंट बनेंगे जैसे सी आर को मैंने बताया, ठीक है। आगे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि जंग से बचाने का एक अस्थायी तरीका है, तो वैक्स फिनिशिंग होता है, एक अस्थायी तरीका है, फिनिशिंग कर देंगे तो अस्थायी तरीका हो जाएगा, ठीक है। कुछ समय के लिए जंग से हम लोग बच सकते हैं फिनिशिंग करने के लिए, वैक्स फिनिशिंग करने के लिए। पिघले लेड में ऑक्सीजन गैस गुजारने में लेड का रंग हो जाता है। पिघले लेड में ऑक्सीजन गैस गुजारने से लेड का रंग हो जाता है तो लाल तथा नारंगी हो जाता है। कौन सा? लाल तथा नारंगी हो जाता है, ठीक है, लाल तथा नारंगी हो जाता है। पेंट पतला, पेंट पतला, पेंट पतला करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो थिनर का प्रयोग किया। जब आप किसी दुकानदार के पास जाते हैं और कोई भी पेंट खरीदते हैं तो उसमें पेंट पतला करने के लिए प्रयोग किया जाता है। पतला पतला करने का मतलब ये हो जाएगा कि उस वो पेंट जो ऊपर एक ढक्कन लगा रहेगा उसमें क्या रहेगा, थिनर रहेगा ऊपर, और उसके नीचे एक डब्बा रहेगा, डब्बे के अंदर पेंट रहेगा, सॉलिड फॉर्म में रहता है और नरम नरम अवस्था में, ठीक है, ग्रीस की अवस्था में रहता है। अब उस क्या करेंगे, जो ऊपर आपका थिनर है वो उस थिनर को उसमें डालेंगे और घोल कर देंगे, तो वो आपका पेंट को क्या करेगा, पतला करने के लिए यूज करेंगे हम थिनर का, ठीक है। अगला बात करेंगे कि एक अर्ध अस्थायी उपचार है। पेंट क्या होता है कि अर्ध अस्थायी उपचार है, अस्थायी उपचार नहीं होता है, ठीक है। तांबे के पार्ट में लगी पुरानी, तांबे के पार्ट में लगी पुरानी ग्रीस को साफ किया जा सकता है। साफ तांबे के पार्ट में लगी पुरानी ग्रीस के साथ सल्फ्यूरिक एसिड होता है, सीधे एसिड को डालिए, सल्फ्यूरिक एसिड को पूरी तरह से साफ करके सफाया कर देगा। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में जिस धातु के ऊपर उसी धातु को पिघलाकर, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में कह रहा है कि जिस धातु के मतलब कोई धातु है, मान लीजिए एफ ई आपका माइल्ड स्टील है, ठीक है, तो माइल्ड स्टील के ऊपर उसी धातु को, मतलब इसी धातु को पिघलाकर धातु की परत चढ़ाई जाती है तो उसे एनोड कहते हैं। क्या कहेंगे, एनोड कहेंगे, ठीक है। अगला है इलेक्ट्रोप्लेटिंग में जिस धातु के ऊपर दूसरी धातु की परत, परत धातु की परत चढ़ाई जाती है, मतलब आ, आपका एम एस, एम एस है लेकिन आप क्या चढ़ा रहे हैं, एल्युमिनियम चढ़ा रहे हैं, तो वो आपका कैथोड हो जाएगा, ठीक है। एनोड में जो होता है सेम धातु और कैथोड में क्या होता है, दूसरी धातु, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, नेक्स्ट है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग में धातु के नमक के घोल को कहते हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में धातु के नमक को घोल के कहते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट कहेंगे। इलेक्ट्रोप्लेटिंग है यहाँ पर थोड़ा सा बदल देना, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं, तो नमक का घोल जैसे डालेंगे तो इलेक्ट्रोलाइट में वो कन्वर्ट हो जाएगा। अगला है इलेक्ट्रोप्लेटिंग में करंट की वोल्टेज कम और एम्पियर अधिक होती है। क्या होती है इलेक्ट्रोप्लेटिंग? इलेक्ट्रोप्लेटिंग जो होता है वो जब करंट की वोल्टेज कम और एम्पियर क्या करते हैं, जब इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं तो एम्पियर को बढ़ा दे देते हैं, अधिक कर देते हैं, ठीक है। गर्म लोहे के पार्ट पर तेल लगाकर उसे दोबारा गर्म करके काला करने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो स्मोक फिनिशिंग कहते हैं। क्या कहेंगे इसको, स्मोक फिनिशिंग कहेंगे, ठीक है। रेड लाइट पेंट का प्रयोग किया जाता है तो अलसी के तेल में किया जाता है। रेड लाइट पेंट का प्रयोग अलसी के तेल में किया जाता है। इनेमल को गर्म किया जाता है तो मफल फर्नेस में किया जाता है। इनेमल को गर्म किया जाता है तो मफल फर्नेस में किया जाता है। मफल फर्नेस आपको पता होगा कि ये एक प्रकार की भट्टियाँ हैं सारे, जैसे वात्या भट्टी हो गया आपका, आ, क्या बोलते हैं कि क्यूपोला भट्टी, कास्ट आयरन के नांदेड़ भट्टी, वात्या भट्टी, ठीक है, बेसेमर भट्टी, मफल भट्टी, ठीक है। तो इन सब में आ, क्या किया जाता है कि आ, अनेक अनेक प्रकार के धातुओं को फ्यूजिबल करके और फ्रेशर के रूप में तैयार किया जा सकता है, ठीक है। आर्गोनिक कोटिंग होता है तो ये एक प्रकार का पेंटिंग कोटिंग है। तेल को गाढ़ा करने के लिए प्रयोग किया जाता है, डायर्स का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं, डायर्स का प्रयोग करते हैं। डायर्स का गाढ़ा करेंगे अगर कि किसको भाई, तेल को गाढ़ा, तेल को गाढ़ा करने के लिए डायर्स का प्रयोग करेंगे, ठीक है।
टिनिंग करने के बाद टिन सीट में चमक लाने के लिए लकड़ी के बुरादे के साथ रोलर के नीचे से निकाला जा सकता है। टिनिंग करने के बाद टिन सीट में चमक लाने के लिए लकड़ी के बुरादे के साथ, लकड़ी के बुरादे, लकड़ी के बुरादे रोलर के नीचे से निकाला जा सकता है। किसके? रोलर के नीचे से निकाला जा सकता है ताकि उसकी चमक एकदम बरकरार रहे, ठीक है। जाप के सतह पर ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज का रंग देने के लिए ब्रेजिंग कहते हैं। जाप की सतह पर ब्रॉन्ज का रंग देने के लिए ब्रेजिंग करते हैं। ब्रेजिंग एक प्रक्रिया है, ठीक है। उसका फिजिबिलिटी की बात करेंगे तो साढ़े चार सौ से ऊपर ही रहता है, जैसे साढ़े पाँच सौ, छः सौ पचास, और अधिकतम की बात करेंगे तो नौ सौ साठ, नौ सौ पचास ऐसे तक जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ब्रॉन्ज का पाउडर और बनाना आयल, आयल मतलब बनाना ऑयल मिलाकर बनाया जाता है। बनाना ऑयल ब्रॉन्ज का पाउडर, जो ब्रॉन्ज होता है, ब्रॉन्ज होता है और ब्रॉन्ज का पाउडर और बनाना ऑयल मिलाकर बनाया जाता है, ये ब्रॉन्ज का रंग हो जाता है। जब इनको मिला के बनाएंगे तो ब्रॉन्ज का रंग उसको घोषित कर देंगे, ठीक है। अगला हम बात करेंगे सेराडाइजिंग। सेराडाइजिंग में प्रयोग किया जाता है, तो सेराडाइजिंग में जिंक पाउडर का प्रयोग करते हैं। किसको? जड़ैन का। किस कौन सा पाउडर? जिंक पाउडर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। कलरजिंग की बात की क्रिया किस तापमान पर की जाती है? तो 850 से 1000 डिग्री सेल्सियस पर आपको क्लोराइजिंग की प्रक्रिया हम कर सकते हैं, ठीक है। अगला बात करेंगे क्लैडिंग की क्रिया में वेस्ट मेटल में कोटिंग का अनुपात के रूप में होता है तो घटती रहती है। क्या करती रहती है? क्लैडिंग की बात की क्रिया के वेस्ट मेटल और कोटिंग अनुपातिक रूप में घटती है। अगला हम बात कर रहे थे यहाँ पर कि <clears throat> सेडाइजिंग से तैयार सतह होती है तो खुरदुरी सतह होती है। क्या? खुरदुरी फिनिशिंग सतह नहीं पाते। क्रोमिसिंग की प्रक्रिया में प्रयोग किया जा सकता है तो क्रोमियम पाउडर और एल्यूमिनियम ऑक्साइड पाउडर का प्रयोग। क्रोमिसिंग जैसे नाम लेगा तो क्रोमियम आपका एल्यूमिनियम आपका ऑक्साइड वाला पाउडर हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। एक जंग प्रतिरोध धातु होती है तो स्टेनलेस स्टील होती है। क्या होती है कि स्टेनलेस स्टील होती है। क्या होता है? स्टेनलेस स्टील होता है। अगला है हमारा यहाँ पर जिंक पाउडर का तापमान होता है तो Z N sorry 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 sherardizing zinc यहाँ पर नाम का परिवर्तित करके दिया है। सेराडाइजिंग जिंक पाउडर का तापमान कितने तीन सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस आपका हो जाएगा। ये आपका क्लोराइजिंग, क्लोराइजिंग की बात की क्रिया का प्रयोग करेंगे तो एल्युमिनियम कह रहा है कि क्रिया में प्रयोग किया जाता है। आपका क्लोराइजिंग जो आपका प्रक्रिया होती है तो उसमें किसका पाउडर का प्रयोग करते हैं तो एल्युमिनियम का पाउडर का प्रयोग करते हैं। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है, कई एग्जाम में आ चुका है। गैल्वेनाइजिंग में जिंक बोथ का तापमान 450 से चार सौ पैंसठ डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगला है कास्टिंग में प्रयुक्त ऊष्मा उपचार विधि होती है तो नॉर्मलाइज, नॉर्मलाइजिंग होती है। क्या है? कास्टिंग में प्रयुक्त ऊष्मा उपचार विधि होती है तो नॉर्मलाइजिंग होती है। इसमें ग्रेन स्ट्रक्चर को सुधारने का प्रक्रिया सबसे ज़्यादा किया जाता है, नॉर्मलाइजिंग की बात करेंगे, ठीक है।
कठोर स्टील को को मृदु बनाया जाता है पूर्ण अनिलीकरण करके। पूर्ण अनिलीकरण मतलब एनिलिंग एक प्रक्रिया है कि भट्टी में उसको गर्म करके लाल तप्त करके जैसे 850 डिग्री सेल्सियस तक घटक घट्टे में गर्म कर देंगे, 900 तक गर्म कर देंगे डिग्री सेल्सियस तक, और उसी भट्टी में उस मेटल को छोड़ देंगे और छोड़ देंगे तो कठोर स्टील और धीरे धीरे क्या हो जाएगा, नरम हो जाएगा, मशीनिंग योग्य बन जाएगा, एनिलिंग प्रक्रिया उसको बोलेंगे, ठीक है। स्टील की अतिरिक्त भंगुरता मतलब एक्स्ट्रा ब्रिटलनेस, स्टील की अतिरिक्त भंगुरता एक्स्ट्रा ब्रिटलनेस दूर की जा सकती है तो आयनीकरण मतलब टेम्परिंग के द्वारा किया जा सकता है। किसके द्वारा? तो टेम्परिंग के द्वारा हम कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन की बात, स्टील ये आयनीकरण टेम्परिंग है, ठीक है। तो टेम्परिंग के बाद से अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वह प्रक्रिया कह रहा है अगला क्वेश्चन में, एक सेकेंड, वह क्रिया वह प्रक्रिया जिसमें स्टील की बाहरी सतह सतह को कार्बन की अतिरिक्त मात्रा में संतृप्त करते हैं तो कार्बोनीकरण हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा? वह प्रक्रिया स्टील की बाहरी सतह पर, जैसे कि कोई स्टील है आपका और इसके बाहरी सतह पर एक एम एम आधा एम एम अतिरिक्त मात्रा को संतृप्त मतलब कार्बन के अतिरिक्त मात्रा को संतृप्त करते हैं, उसे कार्बोरीकरण कहते हैं या कार्बोराइजिंग प्रक्रिया भी कह सकते हैं, ठीक है। अगला है आपका यहाँ पर गैस द्वारा सतह की कठोरता को कहलाता है तो नाइट्राइडीकरण कहलाएगा। गैस द्वारा सतह की कठोरता करना नाइट्राइडिंग कहलाएगा। गैस द्वारा सतह कठोरता में प्रयुक्त गैस होती है तो एन एच थ्री होती है, एन एच थ्री को अमोनिया बोलते हैं, ठीक है। एन एच थ्री याद रखिएगा, एन एच थ्री आपका यहाँ पर मेंशन किया गया है भी, याद रखिएगा एन एच थ्री, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि सतह कठोरीकरण की विधि की वह विधि जिसमें कार्बन तथा नाइट्रोजन दोनों द्वारा धातु खंड की सतह को कठोर किया जा सकता है तो साइनाइडिंग विधि हो जाती है। सतह कठोरीकरण, सतह मतलब उसकी परत जो वह विधि जिसमें कार्बन नाइट्रोजन दोनों विधि द्वारा, कार्बन भी हो और नाइट्रोजन भी हो, तो उसको क्या बोलेंगे, साइनाइडिंग विधि बोलेंगे, कठोर जब करते हैं तब, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं स्टील में कार्बन की प्रतिशत मात्रा बढ़ाने पर स्टील की कठोरता में क्या बोलते हैं, कार्बन का परसेंट जैसे 83 पॉइंट जैसे जीरो जीरो बढ़ा दिया, जीरो पॉइंट एट्टी थ्री बढ़ा दिए, ये गलत है, ठीक है, जीरो पॉइंट एट्टी थ्री होता है, ठीक है। अगर ये बढ़ा देंगे तो उसकी क्या हो जाएगी, ये आपका कठोरता के सबसे हाईएस्ट बढ़ जाएगी, ठीक है, बहुत टफनेस हो जाएगा। सीमेंटाइट में सीमेंटाइट में होता है तो देखिए यहाँ पर six point seven six seven percent से लेके कार्बन से लेके ninety three point three three percent आपका या फिर आपका लोहा पाया जाता है, ठीक है, तिरानवे परसेंट लोहा पाया जाएगा तो सीमेंटाइट मतलब कार्बन का परसेंटेज बहुत ही ज़्यादा है इसमें, ठीक है। नॉर्मलाइजिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करना। क्या होता है, ग्रेन नॉर्मलाइजिंग, ग्रेन स्ट्रक्चर का भी मैंने इसके ऊपर साइड में बताया था कि ग्रेन स्ट्रक्चर को सुधारने के लिए नॉर्मलाइजिंग की प्रक्रिया को करते हैं, ठीक है। अनलिंग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो जो अनलिंग होता है मेटल को नरम सॉफ्ट करना उसका काम होता है। मेटल अनलिंग, अनलिंग मतलब मेटल कोई भी धातु, अभी ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, ऊपर आपको इसको क्लियर किया हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सीमेंटाइट का आकार होता है तो कोणी एंगुलर होता है। जो सीमेंटाइट होता है उसका आकार पूछ रहा है, मतलब किस आकार में वो दिखता है, तो कोणीय एंगुलर में दिखता है, ठीक है। अगला है कोणीय आकार को गोलीय आकार मतलब स्फेरिकल स्पेस में बदलने की क्रिया को क्या कहेंगे, तो स्फेरोडाइसिंग कहेंगे। क्या कहेंगे, स्फेरोडाइसिंग कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका ऊष्मा उपचार का अंतिम प्रक्रम। ऊष्मा उपचार का अंतिम प्रक्रम लास्ट प्रोसेस क्या होता है ऊष्मा उपचार का, तो नॉर्मलाइजिंग होता है, ठीक है। अगला यहाँ पर क्वेंचिंग के बाद नहीं किया जाता है, तो नाइट्राइडिंग नहीं किया जाता है। क्वेंचिंग के बाद क्या करेंगे, नाइट्राइडिंग नहीं कर सकते, ठीक है। आगे हम बात करेंगे तेज़ी से ठंडा करने पर आस्टेनाइट बदल जाता है मार्टेनसाइट में। तेज़ी से किसी भी किसी भी मेटल को आस्टेनाइट किसी मेटल को नहीं बोलेंगे, यहाँ पे आस्टेनाइट को जब तेज़ी से ठंडा करेंगे तो मार्टेनसाइट में वो क्या करेगा, परिवर्तित हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पर कि आस टेम्परिंग की बात करेंगे, यहाँ पर आस टेम्परिंग की बात करेंगे और मार टेम्परिंग की बात करेंगे, यहाँ पर मार टेम्परिंग की बात करेंगे कि आस टेम्परिंग और मार टेम्परिंग तथा आस टेम्परिंग तथा मार टेम्परिंग की विधि है तो हार्डनिंग विधि होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि हमारा कह रहा है कि स्लिप गेज पर कौन सी स्लिप गेज पर कौन सी प्रक्रम की जाती है, तो आस टेम्परिंग की जाती है। ये क्या है, हार्डनिंग विधि है। स्लिप गेज पे क्या करेंगे, आस टेम्परिंग की विधि कर देंगे। ये ध्यान देने वाला स्लिप गेज से स्लिप गेज को जॉनसन गेज ब्लॉक से नाम से जाना जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान दीजिएगा। पियरलाइट में होता है फेराइट तथा सीमेंटाइट। क्या होता है, पियरलाइट में फेराइट तथा सीमेंटाइट होता है। ग्रेफाइट होता है तो मुक्त कार्बन होता है। ग्रेफाइट जो होता है वो क्या होता है, मुक्त कार्बन होता है। ये ग्रेफाइट आप ध्यान दीजिएगा, मुक्त कार्बन होता है। पियरलाइट में होता है तो फेराइट तथा सीमेंटाइट का दोनों का मिश्रण बन के पियरलाइट बन जाता है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे कि ऊष्मा उपचार की महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण संक्रिया होती है तो अनलीकरण होती है। ऊष्मा उपचार की अगर महत्वपूर्ण है एनलिंग होता है, जैसे कि यह ऊष्मा उपचार कोई चीज़ को धातु को किसी भी प्रकार में आपने परिवर्तित किया और फिर पुनः उसी रूप में उसको परिवर्तित करना, तो अनलीकरण मतलब धातु को एनलिंग विधि करेंगे कि धातु को मशीनी युग फिर बनाने के लिए हम भसी भट्टी में गर्म करके छोड़ देंगे, आपका अनलीकरण विधि प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। अगला स्टील में कठोरता प्राप्त होती है, कठोरण से स्टील में कठोरता प्राप्त होती है तो कठोरण से प्राप्त होती है। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं। नमस्कार दोस्तों, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा दोस्तों, ये आपका ये वन पेज का था, ठीक है। मैं कंटिन्यू आप लोगों को ऐसे वीडियो देते रहूँगा, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए DRDO अब की बार पार, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, चलते हैं अगले वीडियो मिलते हैं।